पद्दरुप मंडल के दुर्गम क्षेतर चोहार घाटी के बरोट में सुभा स्थानिय बजार के साथ लगते घर जंगल में एक नील गाय यानी सामबर आ गया जिसको देखने के लिए सुभा सुभा सैकडों लोग इकटे हो गए जानकारी देते हुए ग्राम पंचायद बरोट के प्रधान डॉक्टर रमेश ठाको ने बताया कि सुभा ही एक नील गाय यहाँ पर स्थानिय बजार में घुज गई थी जिसे लोगों की सहायता से रेस्क्यो कर वनवी भाग के बरोट थूजी बीट के गार्ड बिट्टू र प्रधान वर वनवी भाग के लोगों की सहायता से जंगल में छोड़ा गया था ग्राम पंचायद प्रधान रमेश ठाकोर ने कहा कि इन जीव जन्तूं की सेवा सुरक्षा करना हमारा करतव बनता है उनने कहा कि जैसे हमें जीने काधिकार है वैसे इन जीव जन्तूं को भी जीने का अधिकार है जीब के माध्यम से उसको एक सुरक्षी स्थान पर ले गए उसके बाद स्थाने लोगों और वनरक्षी की टीम ने उसको जंगल में एक सुरक्षी स्थान पर छोड़ दिया हम पिंचायत की तरफ से पूरी टीम का बनरक्षे की टीम का और स्थान्य युवाउं का जो इस रेस्क्यू ओपरेशन में संबली थे उनका हम अपनी और से धन्यवाद करना चाहते हैं थेंक्यू आपके विधान सबा इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार शाथ ही इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष राय भी हर हफ़ते केवल लाइट डाइमस टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे तो हमें भेज़े अपना वीडियो ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004 आपके विधायक ने पिछले चार साल में क्या कुछ किया? क्या मुकम्मल हुआ और किसे क्या दरकिना? जनता से कितना रहा सरोकार और क्या रही विकास के रफतार? लाइट टाइम्स टीवी दिखा रहा है हर एक विधायक का रिपोर्ट कार्ड खास वीडियो सीरीज में देखिए आपके विधान सबार इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार शाथ ही इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष रराय भी हर हवते केवल लाइट डाइम्स टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे तो हमें भेज़रे अपना वीडियो 82.108.003 या 82.108.004 हमेगाए जिश्ब्स टीवी अपना राइम्स